Hello students, welcome back to my channel. आज हम लोग क्लास नाइन्थ का जो Polynomial चैप्टर है उसके कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करेंगे जो NCERT में दे रखे हैं, बट हाँ थोड़े से डिफरेंट क्वेश्चंस हैं ये, तो हम लोग ये सॉल्व करते हैं। मतलब मैंने इसमें लिखे हैं वन मार्क्स के टाइप के, थ्री मार्क्स में, फोर मार्क्स के, इस टाइप्स के पैटर्न के क्वेश्चंस ये आ सकते हैं। तो देखिए, लेट्स स्टार्ट विद दिस। अब फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है मैंने, which of the following is a Polynomial. ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें आपको देखकर पता लगाना है कि कौन सा एक Polynomial है या नहीं है। तो मैं आपको वापस रिकॉल करा देती हूँ। Polynomial वो होता है जिसमें x की कोई पावर होती है, जैसे x की पावर अगर माइनस वन यानी नेगेटिव है x की पावर तो वो Polynomial नहीं होगा। X अगर नीचे अपॉन में आ जाता है तो वो Polynomial नहीं होगा। X अगर रूट में आ जाता है तो वो Polynomial नहीं होगा, ठीक है। यानी x की पावर रियल नंबर होनी चाहिए। कोई पूरा रैशनल नंबर जो होता है, रैशनल नंबर अगर फ्रैक्शन में पावर हो जाती है, जैसे x की पावर थ्री बाई टू ऐसे आती तो भी वो रियल Polynomial नहीं कहलाता है। तो x की पावर हमेशा एक होल नंबर में होनी चाहिए, सो वो Polynomial कहलाएगा। तो देखिए फर्स्ट ही फर्स्ट इसमें क्वेश्चन है x square plus two root x minus three. क्या बोल रहा है वो? एक्स स्क्वायर तो सही है, यहाँ पे ये नेचुरल नंबर है टू, रूट एक्स, ये एक्स किसमें आ गया? रूट में आ गया। तो इसका मतलब मैंने बताया भी अगर रूट में है तो वो Polynomial नहीं होगा, तो इसका मतलब no, it is not a Polynomial. Second देखिए एक्स स्क्वायर ये तो सही है, प्लस टू अपॉन एक्स है, अपॉन एक्स इसका मतलब नीचे एक्स आ गया। मैंने बताया था कि अगर नीचे एक्स होता है उसको हम ऊपर शिफ्ट करते हैं तो वो कितना हो जाता है, एक्स की पावर माइनस वन हो जाती है, यानी या तो नीचे देख लो या फिर ये देखो कि पावर नेगेटिव हो गई, तो ये Polynomial नहीं है। नेक्स्ट देखिए ये क्या हो गया, डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर माइनस वन आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब अगर मैं इसको सॉल्व भी करती हूँ तो एक्स प्लस वन अपॉन नीचे आएगा x minus one x plus one, ये कैंसिल हो जाएँगे तो ये कितना हो जाएगा one upon x minus one, यानी एक्स माइनस वन की पावर माइनस वन हो जाएगी। तो इसका मतलब ये भी एक Polynomial नहीं है क्योंकि ये फ्रैक्शन में आ रहा है नीचे। तो अब देखिए next, x square plus three x की power five by three upon x की पावर टू बाय थ्री। तो आप देखते ही कह दोगे कि अरे ये तो है ना फ्रैक्शन में है, तो इसका मतलब ये तो Polynomial है ही नहीं। देखिए ध्यान से देखिएगा, इस क्वेश्चन में आपको पहले x को एक बार सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे क्या x की पावर फाइव बाय थ्री है, यहाँ है x की पावर टू बाय थ्री, मतलब ये जो है इस x को मैं अगर ऊपर भेजती हूँ एक्सपोनेंट्स, एक्सपोनेंट में क्या होता है, अगर जैसे बेस सेम होता है तो पावर और ये लोग डिवाइड हो रहे हैं, नंबर डिवाइड हो रहा है तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाती हैं, और अगर मल्टीप्लाई होते तो ऐड हो जाती हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। तो इस x को मैंने ऊपर भेजा तो ये कितनी हो गई, five by three minus two by three, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो ये कितना आता है, थ्री बाय थ्री तो ये थ्री बाय थ्री कैंसिल हो गया तो ये एक्स की पावर कितना बन गया? वन। इसका मतलब ये मेरा एक Polynomial है। ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली देखकर मत डिसाइड करिएगा कि वो Polynomial है कि नहीं, आपको इसमें भी ऐसे सॉल्व करके देखना पड़ेगा, ठीक है। बाय चांस देखिए अगर इस क्वेश्चन में मैं इसी क्वेश्चन को है ना ऐसे लेती हूँ, x square minus one upon x plus one है, तो आप तो देखोगे कि डायरेक्टली ये तो नीचे दे रखा है फ्रैक्शन में, इसका मतलब ये तो Polynomial है ही नहीं। नहीं, इसको सॉल्व करिए पहले। देखिए x plus one x minus one upon x plus one, तो इससे ये कैंसिल हो गया और ऊपर कितना आ गया मेरा, खाली एक्स माइनस वन, इसका मतलब ये Polynomial बन जाएगा अगर ये रिवर्स में दे रखा होता। तो आपको क्वेश्चन को थोड़ा सॉल्व करके देखना पड़ेगा कि उसमें एक्स आगे कुछ आगे कहीं सॉल्व तो नहीं हो रहा है, एक्स कुछ सिंप्लीफाई तो नहीं हो रहा है। तो एक्स को पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद जो एंड में आंसर आता है उसको देखकर डिसाइड करिए कि वो Polynomial है कि नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one of the factors of r की power seven plus R S की power six is r plus s, r square plus s square, neither a nor b, both a और बी, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए आर की power seven plus R S six, इसमें से मैंने आर कॉमन निकल सकता है तो मैंने आर निकाला, ठीक है। तो इसके आंसर क्या आ गया, आर की पावर सिक्स प्लस एस की पावर सिक्स। यहाँ पे कहीं पर भी नहीं दे रखा है, ना तो आर प्लस एस दे रखा है, r square plus s square दे रखा है, ये भी नहीं हो सकता है, नीदर ए और बी नॉर, तो, तो इसमें C is the correct option. ना तो ए है ना बी है, ना तो ये है फैक्टर नहीं ये है फैक्टर। इसके फैक्टर क्या है, आर आया और आर की पावर सिक्स प्लस एस की पावर सिक्स, ये एक फैक्टर आया, ये एक फैक्टर आया, ये एक फैक्टर आया, ठीक है। क्योंकि देखिए आप हमेशा फैक्टर्स क्या होते हैं, जैसे ट्वेंटी वन लिखा है तो सेवन इंटू थ्री, ये एक फैक्टर है, ये एक फैक्टर है, तो वही चीज़ किया है मैंने यहाँ पे भी। अच्छा, अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता आर की पावर सेवन प्लस आर की पावर सिक्स एस, ये इस टाइप से कुछ होता, ठीक है, तो इसमें आर की पावर सिक्स कॉमन निकल जाता तो ये आर प्लस एस आ जाता, तो r plus x is one of the factor, हाँ ये वन ऑफ द फैक्टर होता, ठीक है, फिर अपना आंसर ए हो जाता, आर प्लस एस इसमें वन ऑफ द फैक्टर होता। अगर ये आर की पावर सिक्स होता, यहाँ पे मैंने एस की पावर सिक्स लिखा है, अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता तो देखिए यहाँ पे आर की पावर सिक्स कॉमन निकलती तो ये आर बचता और यहाँ एस बचता, ठीक है। तो क्वेश्चन देखकर उसको सॉल्व करके कोशिश करिए कि उसको मैं सिंप्लीफाई करूँ, सिंप्लीफाई करके फिर देखना है आपको, चेक करना है कि उस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्ड है, if the volume of a cuboid is this then is its possible dimensions are. सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ द क्यूबॉइड क्या होता है, क्यूबॉइड का वॉल्यूम होता है L into B into H, यानी तीन, तीनों जो डायमेंशंस होते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो मतलब ये अगर मैं वॉल्यूम को देखूं तो ये एक फैक्टर, ये एक फैक्टर और ये एक फैक्टर हो सकता है। अगर मैं पॉलिनोमियल्स या फैक्टर थ्योरम की टर्म्स में बात करूं तो ये एक फैक्टर, ये एक फैक्टर, ये एक फैक्टर हो सकता है। इसका मतलब टू एक्स स्क्वायर एट को मेरे को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, ठीक है। टू एक्स स्क्वायर एट को मैंने सिंप्लीफाई किया तो ये मैंने इस दोनों में से टू कॉमन निकाला, टू कॉमन निकालने के बाद आया एक्स स्क्वायर माइनस फोर। अब ये मेरा देखिए एक्स स्क्वायर माइनस फोर यानी x square minus two square लिख सकती हूँ इसको मैं।
बिल्कुल टू का स्क्वायर लिख सकती हूँ। तो ये मेरा क्या बन गया, A square minus B square. तो टू तो ये है ही, और A plus B A minus B हो जाएगा, तो A plus A square minus B square हो जाएगा ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी इसको करके लिख दिया। तो एक, एक ये आया, दूसरा ये आया, तीसरा ये आया, यानी मेरी एल आ गई, बी आ गई और एच आ गई। ठीक है, तो इसके अंदर ऑप्शन ढूंढ लीजिए, ये वाला कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन है, हाँ सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अब देखिए हम लोग वेरी शॉर्ट आंसर जो अभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे, अब नेक्स्ट हम लोग शॉर्ट आंसर्स पे चलते हैं। देखिए इसमें क्या है, find the coefficient of A cube in two A minus five का क्यूब। इसके अंदर मुझे ए क्यूब का कोएफिशिएंट निकालना है। मैं वापस रिकॉल कराती हूँ, कोएफिशिएंट क्या होता है, किसी भी वेरिएबल के आगे कोई डिजिट अगर लिखी होती है विद द साइन, यानी माइनस या प्लस जो भी साइन है उसके साथ उसके आगे जो भी लिखा होता है वो उसका कोएफिशिएंट होता है हमेशा। ठीक है, अब ए क्यूब का इस, इस एक्सपेंशन, इसको एक्सपैंड करेंगे और उसमें जो ए क्यूब आएगा उसका अपन कोएफिशिएंट देखेंगे। तो देखिए एक्सपैंड कैसे करेंगे, एक्स ए माइनस बी का होल क्यूब लगाकर A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. ठीक है, तो ए की जगह मैंने लिखा टू ए का होल क्यूब, ए की जगह मेरा क्या है टू ए है और बी क्या है मेरा फाइव है, बी यहाँ पे मेरा फाइव है, तो यहाँ लिखा देखिए टू ए का होल क्यूब माइनस फाइव का cube A cube B cube minus three A square, three A यानी टू ए का square B, B is five plus three A B square, तो थ्री की जगह थ्री लिखा, ए की जगह मैंने लिखा टू ए और फाइव की बी की जगह लिखा फाइव का स्क्वायर। ठीक है, तो इसको सॉल्व किया तो मेरा आंसर आ रहा है eight A cube minus one twenty five minus sixty A square plus six one fifty A. तो मेरे को उसने पूछा ए क्यूब का कोएफिशिएंट, ए क्यूब का कोएफिशिएंट कितना है एट। ठीक है, अगर इसी में उसने ए स्क्वायर का कोएफिशिएंट पूछा होता तो आता माइनस सिक्सटी, ठीक है, साइन के साथ। ए का कोएफिशिएंट पूछा होता तो आता वन फिफ्टी, और अगर कांस्टेंट पूछा आता तो आंसर आता माइनस वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the value of one zero one five का स्क्वायर माइनस वन जीरो वन फोर का स्क्वायर, यानी A square minus B square, तो A plus B A minus B लग जाएगा, यानी one zero one five plus one zero one four और one zero one five minus one zero four one four, ये तो वन हो गया, और इसको ऐड करने पर आया टू जीरो टू नाइन, तो ये है इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, find the zeros of the polynomial four x square minus twenty five. इसके जीरोज निकालने हैं, इसका मतलब एक्स की वैल्यू निकालनी है, यानी इसके Solutions निकालने हैं। ठीक है, जो इसका रूट होता है वो निकालना है। तो सबसे पहले इसको हम इक्वल टू जीरो पुट करेंगे, अगर हमें को जीरो ऑफ द Polynomial निकालना है तो four x square minus twenty five equals to zero आया, तो फोर एक्स स्क्वायर इस ट्वेंटी फाइव को मैंने इधर शिफ्ट किया। ठीक है, सबसे पहले आपको अगर x की वैल्यू निकालनी है, ध्यान रखिएगा x की अगर कोई भी वैल्यू निकालनी होती है जीरो इक्वल टू पुट करते तो x को हमें फ्री करना होता है। तो ध्यान रखना कि इसको जो चेंज करना है आपको, जैसे ये माइनस ट्वेंटी फाइव इस x के साथ क्या हो रहा है, ये सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो इधर जाकर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो यहाँ जाके ये प्लस ट्वेंटी फाइव हो गया।
यहाँ देखिए फोर एक्स स्क्वायर है, यानी ये फोर जो है वो एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। फोर क्या हो रहा है, एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड। आप मत करिएगा कि ये प्लस फोर है तो यहाँ जाके माइनस फोर हो जाएगा, नहीं, एक्स के साथ इसका ऑपरेशन चेक करना है आपको। तो एक्स के साथ ये क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये जाकर यहाँ डिवाइड हो जाएगा। अब यहाँ एक्स स्क्वायर है, दोनों तरफ मैंने स्क्वायर रूट ले लिया, तो यहाँ से तो स्क्वायर, इधर का स्क्वायर हटके इधर रूट लग जाएगा, इसका तो स्क्वायर हट जाएगा और यहाँ पे रह गया रूट। अब root twenty five will be plus minus five और फोर का रूट जो निकलेगा वो निकलेगा टू, ठीक है। रूट के बाहर की कोई भी डिजिट अगर आप रूट से निकालते हैं तो प्लस और माइनस लगता है, ठीक है। दो वैल्यूज आती हैं, यानी इसका आंसर आएगा प्लस फाइव बाय टू और minus five by two, okay. तो हमने निकाल दिया इसका जीरो ऑफ the Polynomial, क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर है तो हमेशा ध्यान रखिएगा जब पावर दो है तो जीरोस दो आते हैं। ये मैं आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दे रखा है forty nine x square minus b square is equal to seven x plus one by two, seven x minus one by two. आपको यहाँ पे बी की वैल्यू निकालनी है, ये हमको गिवन है, ओके। अब इसमें देखिए seven x square minus b square is equal to seven x plus one, इसको एक्सपैंड किया, sorry, okay, seven x square minus b square, ठीक है। तो ये इसको मैंने फोर्टी नाइन को सेवन एक्स का होल स्क्वायर लिख दिया और बी स्क्वायर तो है a square minus b square, a plus b a minus b, ठीक है। तो अब ये मेरा किसके बराबर गिवन है, मुझे इसके बराबर गिवन है ये, तो इसका मतलब ये क्या हो गया, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई मेरी, वन बाय टू, ओके। क्योंकि ये जो है ये पूरा इसके बराबर गिवन है इन्होंने, तो मैंने इस लेफ्ट हैंड साइड वाले को तो इस, इस स्प्लिट कर दिया। अब बी के बराबर क्या होगा, वन बाय टू है, सेवन एक्स सेवन एक्स तो सेम है, लेकिन सेकंड टर्म जो है हमारी बी वो कितना है, वन बाय टू। अच्छा, इसी क्वेश्चन को मैंने एक और तरीके से किया है जिसमें क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज किया है मैंने। इसमें मैंने क्या किया है, forty nine x square minus b किया है। देखिए ये बी स्क्वायर है ना, इसको मैंने खाली बी लिख दिया। तो अब देखिए क्या हो गया, seven x plus one by two, seven x minus one by two हो गया ये, ओके। तो इसको मैंने लिखा, मतलब ये मेरा क्या बन गया, a, a plus b a minus b, तो इसको मैंने कर दिया a square minus b square, तो ये मेरा ए स्क्वायर माइनस बी, ठीक है। तो ये पूरा मेरा क्या है, ये पूरा क्या है मेरा बी है, इसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ seven x square minus one by four, मतलब ये जो है फोर्टी नाइन वो इसके बराबर है, सेवन एक्स का होल स्क्वायर, ये फोर्टी नाइन जो है वो इसके बराबर है, यानी forty nine x square minus one by four, ये आ गया फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर, और नेक्स्ट बी क्या आ गया वन बाय फोर, तो इसका आंसर क्या आ गया मेरा वन बाय फोर, ठीक है। तो इसको मैंने दो, दो क्वेश्चन के पैटर्न में सॉल्व किया। अगर बी का स्क्वायर दे रखा है तो आपका आंसर वन बाय टू आएगा, लेकिन सिर्फ बी दे रखा है तो आंसर वन बाय फोर आएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है, find the zeros, find the degree of the Polynomial root five. Degree निकालनी, डिग्री हमेशा किसकी होती है, वेरिएबल की। यहाँ पे कोई वेरिएबल है नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, जीरो।
देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन जो है वो क्या है, which of the following is a Polynomial, कौन सा एक Polynomial है, वही क्वेश्चन है। देखिए फोर एक्स स्क्वायर है क्या, हाँ है, सिंपल एक्स स्क्वायर है तो है। One upon x minus three upon में आ गया और कोई आगे सिंप्लीफाई भी नहीं हो सकता तो ये नहीं है। Root three t square plus one, क्या ये है क्या, तो देखिए जो कोएफिशिएंट है वो रूट में है, लेकिन जो टी है वो रूट में नहीं है। ध्यान रखिएगा, जो कोएफिशिएंट है वो रूट में है, जो नंबर्स हैं वो रूट में है। अगर टी नहीं है, टी की पावर तो टू ही है, तो इसका मतलब ये Polynomial होता है। Okay, zero, zero is also a Polynomial, क्योंकि इसके आगे आप लिख सकते हो ना जीरो एक्स प्लस जीरो, तो ये Polynomial होता है। One upon three Y, one upon three Y यानी वाई को अगर मैं ऊपर शिफ्ट करूंगी तो वाई की पावर माइनस वन हो जाएगी, तो ये भी Polynomial नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए, ये भी Polynomial नहीं है क्योंकि यहाँ पे कोई सिंप्लीफाई भी नहीं हो रहा है और y को ऊपर भेजूंगी तो y की पावर माइनस वन हो जाएगी। इधर देखिए रूट फोर एक्स, रूट के अंदर है x, इसका मतलब ये Polynomial नहीं है। यहाँ पे जो x है वो रूट के अंदर आ गया। यहाँ देखिए वन अपॉन रूट टू, ये मेरा क्या है, कोएफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर तो अलग ही है, उसकी पावर भी ठीक है। रूट टू जो है वो सिर्फ कोएफिशिएंट पे है, रूट एक्स पर नहीं है, माइनस वन। तो आप इसको ऐसे स्प्लिट कर सकते हो, अलग दिखा सकते हो इनको। तो एक्स तो स्क्वायर है और एक्स की पावर वन है, तो इसका मतलब ये भी क्या है, एक Polynomial है। यहाँ देखिए, अब देखिए four x five by two minus three x three by two plus x की power one by two upon root x. ये तो देख के ही लगता है कि यार ये तो Polynomial होगा ही नहीं, है ना, क्योंकि सब तो पावर फ्रैक्शन में है, नीचे भी रूट है। तो इसको मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई करती हूँ, फिर देखते हैं। इस एक्स, इस रूट एक्स को मैंने लिखा एक्स की पावर वन बाय टू लिख सकते हैं, ये चीज़ सिखाई है आपको कि रूट एक्स को आप एक्स की पावर वन बाय टू लिख सकते हो, और ये एक्स की पावर वन बाय टू मैंने इसके नीचे, इसके नीचे और इसके नीचे अलग अलग सेपरेटली लिख दिया, ठीक है, क्योंकि ये एलसीएम है तो आप सेपरेटली लिख सकते हो। अब इस एक्स की पावर वन बाय टू को मैंने ऊपर शिफ्ट किया, यानी ये सब वन बाय टू इन सबसे माइनस हो जाएगा, तो एक्स की power five by two minus one by two, x की power three by two minus one by two, और एक्स की power one by two, one by two तो वैसे ही वन हो गया, ठीक है। तो यहाँ देखिए अब five minus one, four by two, that is x की power two, three by two, two minus two, that is x की पावर वन, तो ये कितना आ गया four x square minus three x plus one. तो yes it is a Polynomial. तो सिर्फ क्वेश्चन को देखते ही आप मत उसको जज करिएगा कि ये Polynomial नहीं होगा because सब पावर फ्रैक्शन में और रूट में है। उसको पहले सिंप्लीफाई करके फिर आपको सॉल्व देखना पड़ेगा कि वो एक Polynomial है या नहीं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, find the value of the Polynomial. हमको पी एक्स गिवन है और एक्स की वैल्यूज गिवन है, एक दे रखी है रूट टू और एक दे रखी है माइनस वन बाय टू। अब मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है, तो कुछ नहीं, सिंपली करना है कि मुझे एक्स की जगह अब रूट टू पुट करना है और नेक्स्ट वाले में एक्स की जगह minus one by two put करना है। तो देखिए एक्स की जगह मैंने रूट टू पुट किया, तो एट रूट टू का cube minus six x square है तो रूट टू का स्क्वायर माइनस फोर एक्स है तो एक्स का क्या हो गया रूट टू प्लस थ्री।
तो अब देखिए रूट टू रूट टू का क्यूब जो होता है वो क्या होगा? यानी root two into root two into root two ये इसका क्यूब होगा। तो root two into root two तो टू आ गया और एक रूट ऐसे ही रह गया। ठीक है तो ये टू एट से मल्टीप्लाई हुआ तो कितना हो गया? सिक्सटीन और रूट टू जो है वो तो है ही ऐसे। माइनस रूट टू का स्क्वायर यानी root two into root two that will be two तो सिक्स टू ज़ा twelve. Minus four root two plus three okay तो अब देखिए sixteen minus four is twelve and twelve minus three is minus nine. इन दोनों में से मैंने थ्री कॉमन निकाल दिया तो four root two minus three इसका आंसर आया। नेक्स्ट देखिए माइनस वन बाय टू है। <clears throat> तो एट की पावर एट में एक्स की power minus one by two है तो माइनस वन बाय टू की पावर थ्री हो गई। एक्स की जगह यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो माइनस वन बाई टू का स्क्वायर हो गया माइनस फोर एक्स की जगह minus one by two put किया और थ्री ऐसे कैसे? तो माइनस वन बाई टू यानी टू टू ज़ा फोर फोर टू ज़ा एट नीचे तो एट आ गया, लेकिन माइनस का साइन है, ध्यान रखिएगा, माइनस का क्यूब हमेशा माइनस ही होता है। मैंने बताया था अगर माइनस की पावर ऑड है तो माइनस का आंसर माइनस ही रहेगा। तो ये आ गया माइनस, ऊपर एट है ही, माइनस एट अपॉन एट, इधर क्या होगा फोर और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे तो, तो माइनस सिक्स अपॉन फोर। फिर ये क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और four upon two plus three. तो इसको आप जब काटेंगे और सॉल्व करके एलसीएम लेकर सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा फाइव बाय टू। देखिए क्वेश्चन एट में क्या बोल रहा है, check whether g x is a factor of f x. ठीक है, हमें देखना है कि जी एक्स इसका फैक्टर है कि नहीं। जी एक्स इसका फैक्टर है कि नहीं, ये हमने zero to the polynomial polynomial chapter में बहुत सारा किए हैं क्वेश्चन इस टाइप के। इसमें क्या है, इस इस जी एक्स को हम लोग इक्वल्स टू जीरो पुट कर देते हैं। तो देखिए g x is equals to मैंने जीरो पुट किया तो ये वन एक्स को मैं फ्री करूंगी सब नंबर से सबसे पहले, तो इस वन बाय थ्री में एक्स एक्स के साथ ये क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, तो यहाँ जाके माइनस हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा माइनस वन बाय थ्री। ये टू टू यहाँ पे क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है एक्स के साथ, एक्स के साथ टू डिवाइड हो रहा है तो उधर जाकर क्या हो जाएगा प्लस, तो ये हो जाएगा minus one by minus two by three. ठीक है, तो यहाँ जो डिवाइड हो रहा है तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो यहाँ इंटू टू हो गया, यानी माइनस टू बाई थ्री इसका एक्स की वैल्यू आ गई। अब यहाँ पे मैंने माइनस टू बाई थ्री सब जगह रख कर देखा एक्स की जगह, ठीक है, तो माइनस टू बाई थ्री का cube minus three minus two by three का square plus five minus two by three minus two. ठीक है, तो अब देखिए टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा eight, minus eight by twenty seven, minus का माइनस ही रहेगा, माइनस इसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा twelve by nine, four, four three ज़ा ट्वेल्व और नाइन। ठीक है, और ये आएगा two ten, ten by three minus two. इसको जब आप एलसीएम लेकर सॉल्व करोगे तो आंसर आपका ये आ रहा है, जीरो नहीं आ रहा है, इसका मतलब कि no it is not a factor of the polynomial. अच्छा देखिए यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं कि बाय चांस आपको जी एक्स की वैल्यू निकालनी है, ये जी एक्स गिवन है और एक्स की वैल्यू निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, बहुत कंफ्यूजन होता है ना बहुत स्टूडेंट्स को। तो देखिए मेरे को फर्स्ट दे रखा है two minus five x equals to zero. तो सबसे पहले मैंने बताया क्या कि एक्स को फ्री करेंगे, क्यों एक्स के साथ जितने भी हो रहे हैं ये सब इसको फ्री करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको टू को इधर शिफ्ट करती हूँ। ठीक है, अगर टू को मैंने इधर शिफ्ट किया, ये तो क्या है माइनस फाइव एक्स है, इसको ऐसे कैसे लिखा, टू इसके साथ क्या हो रहा है ऐड हो रहा है इसके साथ टू, मतलब टू के आगे साइन क्या है, प्लस का साइन है और ये एडिशन सब्ट्रैक्शन हो रहा है, तो इधर जाकर क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा माइनस टू, ठीक है। तो अब माइनस से माइनस मैं ऐसे कैंसिल कर दूंगी। अब फाइव यहाँ पे क्या हो रहा है, फाइव यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ एक्स फाइव जाके यहाँ क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, x is equal to two by five. Next देखिए, नेक्स्ट है two, two x minus three, तो two x minus three equals to zero लिखा। अब इस थ्री को मैं इधर शिफ्ट करूंगी एक्स को फ्री करने के लिए। थ्री यहाँ पे क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो इसको मैंने कर दिया थ्री, इसको इधर भेज के कर दिया प्लस थ्री। अब ये टू क्या हो रहा है, यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एक्स माइनस टू, तो x minus two equals to zero रखा, टू यहाँ पे क्या हो रहा है, सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो इधर जाकर क्या हो जाएगा, टू ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, find the remainder P x, find the remainder when P x is divided by Q x, ठीक है। हमें पी एक्स को क्यू एक्स से डिवाइड करके देखना है और फिर रिमाइंडर निकालना है। बेसिकली आप इनमें तो रिमाइंडर थ्योरम लगाकर सॉल्व कर सकते हो, because x की वैल्यू इसमें पावर वन है, यहाँ पे एक्स क्यूब है, तो हमने इसको डिवीजन मेथड जो अपना होता है लॉन्ग डिवीजन मेथड, उससे सॉल्व करके देखा है। तो देखिए सारा मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये जो हमारा डिविडेंड था वो मैंने यहाँ लिख दिया, इसको डिवाइजर बाहर लिख दिया। अब इसको एक्स फाइव बनाना है तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करके सॉल्व किया, ये कैंसिल हो गए क्योंकि एक्स की पावर फाइव और एक्स वन से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर आएगा, तो एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर लिख दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये कैंसिल हो गए, तो बचे हुए जो हैं वो नीचे लिखे। अब x की पावर फोर बनाना है तो x से मल्टीप्लाई करूंगी तो x की पावर फोर प्लस एक्स बनेगा, x की पावर फोर और x के नीचे x लिख दिया, ये तो कैंसिल हो गए, तो ये x cube आया, two x minus x, x आएगा प्लस टू, ठीक है। तो अब प्लस वन से मल्टीप्लाई किया क्योंकि क्यूब है तो एक्स क्यूब प्लस वन, तो मेरा बचा आंसर रिमाइंडर कितना बचा, एक्स प्लस वन, तो रिमाइंडर बच रहा है और यही यहाँ पे आपको निकालना था, फाइंड द रिमाइंडर। क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट में हमको यही सेम का सेम ही क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है, उसमें x माइनस वन निकालना है। तो आप देखिए x माइनस वन को मैं क्या इक्वल्स टू पुट कर दूंगी, इक्वल्स टू वन पुट कर दूंगी, क्योंकि यहाँ पे तो x की पावर वन है, तो ये इक्वल्स टू जीरो पुट करके x is equals to one put कर दिया। वन पुट करके इसमें मैंने वन की वैल्यू रख दी, वैल्यू रखने के बाद जब सॉल्व किया तब आंसर आया माइनस फाइव। तो यही हमको इसमें रिमाइंडर निकालना था, तो ये फैक्टर भी नहीं है, no it's not a factor, और हमको रिमाइंडर निकालना है इसके अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पी एक्स और क्यू एक्स गिवन है। अब क्यू एक्स यहाँ पे पावर कितनी है, फोर है, तो इसको हम लोग रिमाइंडर थ्योरम से नहीं कर सकते क्योंकि पावर फोर आ गई है, माइनस वन आ जाएगा। तो आप इसको ऐसे सॉल्व कर दीजिए, x to the power six plus three x square plus ten, तो x to the power square, तो x to the power six हो जाएगा और ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये कैंसिल हुआ, इसके नीचे लिखा two x square plus ten, अब ये आगे डिवाइड नहीं हो सकता, तो यही इसका रिमाइंडर है। अब नेक्स्ट देखिए, without calculating the cubes find the value of, हमें इनकी क्यूब मतलब जो क्यूब की जो आइडेंटिटी है वो नहीं यूज़ करनी है, इसको क्यूब एग्जैक्ट वाला क्यूब यूज़ ना करके हमें इसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखिए मैंने आपको जब इंट्रोडक्शन पार्ट समझाया था तब मैंने आपको एक आइडेंटिटी बताई थी कि मेरा जब a cube plus b cube plus c cube is equals to three a b c होता है, is equals to a, a plus b plus c, ठीक है, ये वाली आइडेंटिटी मैंने बताई थी।
उस आइडेंटिटी में क्या था कि अगर a plus b equals to zero हो जाता है, ये वाला भी मैंने आपको क्वेश्चन करवाया है कि अगर आपको a plus b plus c zero होता है तो आपका a cube plus b cube plus c cube three a b c के बराबर हो जाता है। ठीक है, तो ये ही चीज़ अब मैंने यहाँ चेक करी, ये मेरा पूरा ए क्यूब, ये पूरा बी क्यूब और ये पूरा क्या हुआ सी क्यूब। ठीक है, ये हुआ मेरा ए क्यूब, ये हुआ बी क्यूब और ये हुआ सी क्यूब। तो अब मैं सबसे पहले चेक करूंगी a plus b plus c करके, तो देखिए मैंने a plus b, a plus b plus c किया और इसको काटा तो ये सब कैंसिल होके क्या हो गया, जीरो आ गया। इसका मतलब मेरी आइडेंटिटी क्या लग जाएगी, a cube b cube c cube is equal to three a b c लग जाएगी। तो अब इसमें मैं directly three a b c लगा दूंगी कि यहाँ पे फिर मैंने लगा दिया थ्री ए बी सी, तो थ्री ए लिखा, बी लिखा और सी लिखा, ये इसका आंसर है। ठीक है, तो आपको कैल-, क्यूब नहीं कैलकुलेट किया, हमने इसमें डायरेक्टली आइडेंटिटी लगा दी। नेक्स्ट देखिए सेम क्वेश्चन है ये भी, लेकिन यहाँ पे क्या है, माइनस है। तो अब इस माइनस को क्या करेंगे, हम इस माइनस को अंदर शिफ्ट कर देते हैं, हम इसको माइनस पॉइंट एट बना देते हैं, मतलब बाहर प्लस लगा दिया और माइनस को मैंने अंदर शिफ्ट कर दिया। माइनस का क्यूब, अगर यहाँ स्क्वायर होता तो ये क्वेश्चन ही अलग होता, आप माइनस अंदर शिफ्ट नहीं कर सकते क्योंकि स्क्वायर का माइनस प्लस होता है, यहाँ क्यूब है तो ये हमेशा माइनस ही आएगा आंसर, तो इसीलिए मैंने माइनस अंदर शिफ्ट कर दिया। तो अब मैं a plus b plus c करके देखा तो point five plus point eight plus point three minus point eight plus point three किया तो जीरो आया। तो अब मैंने डायरेक्टली लिख दिया थ्री ए बी सी, तो थ्री इंटू पॉइंट फाइव, अब ये माइनस का ध्यान रखिएगा, minus point eight point three और मल्टीप्लाई करने पर आंसर आया point three six. Next question देखिए, if A B C are all non zeros and a plus b plus c is zero, prove that a square upon B C plus b square upon C A plus c square upon A B equals to three. आपको ये प्रूव करना है। तो ये आइडेंटिटी लग रही है वापस वही a cube plus b cube plus c cube equal to three a b c वाली होती है। यहाँ पे a plus b c zero given है क्वेश्चन में, तो ये थ्री ए बी सी होगा। इस ए बी सी को मैं नीचे शिफ्ट कर देती हूँ, इधर भेज देती हूँ। यहाँ ये मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री के साथ, तो इस तीनों ए बी सी को, तीनों को मैंने यहाँ नीचे भेज दिया ए बी सी। अब ए बी सी को इसके नीचे भी लिखा, इसके नीचे भी लिखा और इसके नीचे भी लिखा, तीनों अलग अलग लिखा। तो यहाँ पे ए क्यूब से ए कैंसिल हो गया, स्क्वायर बन गया, बी क्यूब से बी कैंसिल हुआ, बी स्क्वायर बन गया, सी क्यूब से क्यूब कैंसिल हुआ और नीचे सी कैंसिल हुआ तो ये स्क्वायर बन गया। तो ऊपर क्या आ गया, a square b square c square, नीचे बचा, यहाँ पे बी सी बचा, यहाँ ए सी बचा और यहाँ ए बी बचा। ये लिख दिया इक्वल्स टू थ्री और यही हमको प्रूव करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, find the value of a and b so that z plus one and z minus one are the factors of this. हमें ए और बी की वैल्यू हमको क्वेश्चन में ए और बी यहाँ पे दे रखे हैं ये इक्वेशन में, और गिवन है कि ये दोनों इसके फैक्टर्स हैं। अगर ये फैक्टर्स है इसका मतलब इनकी वैल्यूज मैं पुट करूंगी तो मेरा आंसर जीरो आना चाहिए। तो देखिए z plus one equals to zero यानी z is equals to minus one और z minus one equals to zero यानी z is equals to one. ठीक है, तो माइनस वन और वन अब मैं इसमें पुट करके देखती हूँ। तो मैंने माइनस वन पुट किया तो मेरा आंसर आ रहा है B minus A plus six और ये क्या इक्वल टू ज़ीरो है क्योंकि ये एक फैक्टर है गिवन है। फैक्टर है तो इसका मतलब इस, इसको पुट करने पर ज़ीरो आएगी वैल्यू तो ये आई मेरे b minus a is equal to minus six ये मेरी एक इक्वेशन आ गई फ़र्स्ट ठीक है? सेकेंड मैंने वन पुट किया। इसी इक्वेशन में इसी पी एक्स में जो हमको गिवन है Polynomial उसी में मैंने वन पुट किया क्योंकि दो फैक्टर्स गिवन है ना मेरे को तो मैंने वन पुट किया। वन पुट करने पर मेरी जो वैल्यू आई वो इक्वल्स टू ज़ीरो रखी और a plus b equals to zero आ गया मेरा। ठीक है? अब ए प्लस बी ज़ीरो आ गया, इसका मतलब a is equals to minus b इस बी को इधर शिफ्ट किया, या फिर इन दोनों इक्वेशन को फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए, या फिर इसमें माइनस बी की वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए तो मैंने माइनस बी की वैल्यू पुट कर दी और मेरा बी की वैल्यू आई माइनस थ्री और ए की वैल्यू आ गई थ्री तो इससे मैंने दो इक्वेशन बन गई थी, यानी b minus a equals to minus six और a plus b equals to zero आप इसमें सिंपल ऐड भी कर सकते हो तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा twice of b equals to आ जाएगा माइनस सिक्स तो ये बी इज इक्वल्स टू आ जाएगा minus six by three that is minus three और ए जो है वो आपको माइनस थ्री माइनस थ्री अगर आपने यहाँ पुट किया तो ए क्या आ जाएगा? थ्री आ जाएगा क्योंकि वो माइनस बी के बराबर है। कैसे भी कर सकते हैं, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करो या फिर वैल्यू निकाल के सब्सटीट्यूट कर दो। देखिए next question r cube factorise करना है हमको। R cube s minus t का whole cube plus s t minus r का whole cube plus t r minus s का होल क्यूब। अब यहाँ पे हमको उसने कोई पर्टिकुलर मेथड नहीं दे रखा है कि आप इसी से सॉल्व करो। तो आपकी इच्छा है आप कैसा सॉल्व करना चाहते हो। इसको मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई करके ऐसे कर दिया कि आर एस माइनस टी का होल क्यूब लिखा। इस दोनों क्यूब को एक साथ लिख सकते हैं। हमारी प्रॉपर्टी थी ए की पावर एम और बी की पावर एम होता है तो ए बी लिखकर पावर एम लगा देते हैं। ये एक्सपोनेंट्स की प्रॉपर्टी थी, ठीक है? तो इन दोनों की पावर मैंने बाहर लिख दी, इस दोनों की पावर भी मैंने साथ में लिख दी और इन दोनों की पावर भी साथ में लिख दी। तो अब आप देख चेक करोगे, जब इसको मल्टीप्लाई करोगे R S R T S T S R T R T S ठीक है? इसको जब हम लोग ऐड करके चेक करेंगे तो इसका आंसर भी हमारा क्या आएगा? ज़ीरो जो हमारा A plus B plus C equals to zero होता है। तो ये मेरा A cube B cube C cube बन गया। A cube plus B cube plus C cube बन गया। तो ये आएगा मेरा थ्री ए बी सी के बराबर। तो मैंने लिख दिया थ्री ए बी और सी ठीक है? थ्री ए थ्री बी और थ्री सी आ गया। इसको जब मैंने आर एस टी को अलग से बाहर लिख दिया और S minus T T minus R और आर माइनस एस इसका मेरा आंसर आ गया। आप चाहो तो वैसे अगर बाई चांस आपको वहाँ नहीं समझ में आता, आपने इनके होल क्यूब खोल कर फिर इसको सॉल्व करने की कोशिश करी तो वो बहुत लेंदी हो जाएगा। तो वहाँ पे आपको क्वेश्चन देखकर समझना पड़ेगा कौन सी आइडेंटिटी मेरी लग रही है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। फोर्टीन क्वेश्चन है twelve x square plus seven का whole square minus eight x square plus seven two x minus one minus fifteen two x minus one का होल स्क्वायर। अब इसमें देखिए कोई आइडेंटिटी नहीं लग रही है। एक चीज़ दिख रही है कि ये इन दोनों में से x square plus seven common निकाल के मैं सॉल्व करूँ या इन दोनों में से टू एक्स माइनस वन अलग निकाल के फिर सॉल्व करूँ।
ऐसे भी कर सकते हैं, मैंने इसको सिंपल एक्सपैंड कर दिया, इनके होल स्क्वायर खोल दिए, ठीक है। तो यहाँ तो मैंने होल स्क्वायर खोल के ये आ गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके ये आ गया मेरा, और यहाँ होल स्क्वायर मैंने ऐसे खोल दिया। तो देखिए ए स्क्वायर यानी एक्स स्क्वायर का स्क्वायर यानी एक्स की पावर फोर हो जाएगी, बी स्क्वायर यानी फोर्टीन एक्स स्क्वायर और C two A B, two A B निकाला, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और एक्स स्क्वायर और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन बी स्क्वायर, ठीक है, माइनस एट। अब इस एक्स स्क्वायर को इससे मल्टीप्लाई किया तो टू एक्स क्यूब आया, फिर इस एक्स स्क्वायर को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस एक्स स्क्वायर आया, सेवन को मल्टीप्लाई किया सेवन टू ज़ा फोर्टीन एक्स और सेवन को माइनस वन से किया तो माइनस सेवन, माइनस फिफ्टीन इसको करा टू एक्स स्क्वायर यानी four x square plus one, two two ज़ा फोर माइनस फोर एक्स, ठीक है। अब इस ट्वेल्व का, एट का और फिफ्टीन का अंदर मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व किया तो ये इसका आंसर आ रहा है आपका, ये फैक्टराइज करके। इसको एक और तरीके से कर सकते हैं बट वो शायद आपको समझ में आएगा नहीं, थोड़ा टफ है वो। इसको मैंने ए माना और इसको मैंने बी माना, यानी x प्लस सेवन को मैंने ए माना और टू एक्स माइनस वन को मैंने बी माना, तो ये क्या बन गया मेरा ट्वेल्व ए स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे क्या बन जाएगा देखिए, basically x square plus seven को मैंने ए माना, टू एक्स माइनस वन को मैंने बी माना, तो ये मेरा बन जाएगा twelve a square minus eight a b minus fifteen b square, ठीक है। इसको आप मिडिल टर्म स्प्लिट से सॉल्व करके, इसको आप मिडिल टर्म स्प्लिट से सॉल्व करके इसमें आप वो कर सकते हैं, थ्री कॉमन निकालें, माइनस सॉरी थ्री कॉमन निकलेगा ही नहीं, एट है ना यहाँ पे, तो इसमें आप मिडिल टर्म स्प्लिट सॉल्व करके, जैसे ये ट्वेल्व है और फिफ्टीन है, इनके फैक्टर्स निकाल के ये मिडिल टर्म स्प्लिट कर दीजिए। मिडिल टर्म स्प्लिट करने के बाद आप ए और जो बी आए उस जगह ये वैल्यू पुट कर दीजिएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा। इससे भी इस, इससे डिफरेंट आएगा बिकॉज वो फैक्टर्स में निकलेगा, तो वो भी एक तरीका है, बट ये डिपेंड करता है कि कौन से स्टूडेंट को समझ में आता है, इसलिए वो तरीका भी आप अगर आपको समझ में आए तो आप वो भी सॉल्व कर सकते हैं और इससे भी सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन है सिंप्लीफाई। इसमें मुझे वापस वही चीज़ a cube b cube c cube, a cube b cube c cube, ये चीज़ गिवन है। तो देखिए यहाँ पे मैंने a plus b plus c करके देखा, नीचे भी मैंने न्यूमरेटर यहाँ सॉल्व किया और डिनोमिनेटर यहाँ सॉल्व किया। न्यूमरेटर सॉल्व करने पर मेरा आया जीरो, डिनोमिनेटर को भी a plus b plus c करने पर सॉल्व करने पर आया जीरो, ठीक है। तो आ, मेरा बन, ऊपर बन जाएगा थ्री ए बी सी, नीचे भी क्या बन जाएगा थ्री ए बी सी, तो ऊपर बन गया three x cube minus y cube, y cube minus z cube, z cube minus x cube. ये मेरा पूरा ए है ना, इसलिए ये ए बी और सी, नीचे ये पूरा ए है, ये पूरा बी है और ये पूरा सी है, तो three A B C, A B और सी।
तो अब मैंने उसको न्यूमरेटर को ऊपर लिख दिया, डिनोमिनेटर को लिख दिया। अब यहाँ पे क्या बन रहा है, A cube B cube, A cube minus B cube, A cube minus B cube. A cube minus B cube को मैंने फैक्टराइज किया इस फॉर्मूले से, A minus B, A square plus A B plus B square. तो ए क्यूब, ये ए क्यूब, ये बी क्यूब, यानी X minus Y, A minus B, A square X square, A B X Y और B square that is Y square. इसको भी एक्सपैंड किया Y minus Z, Y square Z square plus Y Z, और जेड माइनस एक्स इसको भी सॉल्व किया, जेड स्क्वायर एक्स स्क्वायर और जेड एक्स, ठीक है, ये आ गया मेरा। और नीचे जो है वो तो ऐसे कैसे लिख दिया, थ्री से थ्री यहाँ कैंसिल हो गया था। नीचे मैंने X minus Y, Y minus Z और जेड माइनस एक्स लिखा, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल और इससे ये कैंसिल, तो जो बचा हुआ है वो मेरा इसका आंसर। अब देखिए क्वेश्चन सिक्सटीन है हमारा, if A plus B plus C equals to five given है, ए बी, बी सी और सी ए मुझे टेन गिवन है, ओके। अब प्रूव करना है मुझे A cube B cube C cube minus three A B C equals to minus twenty five, ये प्रूव करना है। तो इसमें यही चीज़ वाली आइडेंटिटी लगेगी कहीं ना कहीं। तो अगर ये आइडेंटिटी मैं लगाती हूँ तो मेरी जो आ, ये वाली आइडेंटिटी होती है उसमें मेरा ना एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर आता है, है ना। ए प्लस बी का जो होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी है, सॉरी ये वाली जो आइडेंटिटी इसमें A square B square C square आती है यहाँ पे, तो इसकी वैल्यू मुझे चाहिए कि मेरे को A plus B plus C की गिवन है, मुझे A B B C C A की गिवन है, लेकिन A square B square C square नहीं गिवन है अगर मैं ये आइडेंटिटी देखती हूँ तो, ठीक है। ये एक आइडेंटिटी है ये रही। अगर ये वाली आइडेंटिटी मैं यूज़ करती हूँ तो मुझे ये चीज़ 25 प्रूव करनी है, तो उसके लिए मुझे ये सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये तो 5 गिवन है, ए बी बी सी और सी ए की वैल्यू भी गिवन है 10, लेकिन A square B square C square की वैल्यू नहीं गिवन है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, ये वाला इसको लिखा A plus B plus C equals to five लिखा। अगर दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देती हूँ तो क्या हो जाएगा, A plus B plus C का whole square is equals to five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा X plus Y plus Z का होल स्क्वायर। मैंने आइडेंटिटी लिखी है ये कि x, x plus Y plus Z का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी क्या होती है, A square B square C square plus two A B plus two B C plus two C A. इनमें से, इसमें से मैंने टू कॉमन निकाला तो ये क्या हो गया, X Y Y Z Z X, यानी इसको A B, A B C भी लिख सकते हैं। तो अब A plus B plus C को स्क्वायर को मैंने क्या लिखा, A square B square C square plus two A B B C और सी ए, इसकी जगह लिखा फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव, इसको ऐसे कैसे रहने दिया, A square B square C square, two A B B C C A की वैल्यू मुझे क्या गिवन है टेन, वो मैंने लिखा टू की power two into ten, sorry, तो टू इंटू टेन कितना ट्वेंटी, इसको इधर शिफ्ट किया ये कितना हुआ फाइव, यानी A square plus B square plus C square की वैल्यू कितनी आ गई मेरी फाइव। अब ये फॉर्मूला लिखा, इस फॉर्मूले में मैंने लिखा इसकी जगह क्या लिखा, क्या गिवन है मुझे फाइव, ये five, A square B square C square की जगह क्या लिखा फाइव, और इसमें से माइनस बाहर निकाल के A B plus B C plus C A लिख दिया, ठीक है, माइनस बाहर निकाल के A B plus B C plus C A लिख दिया। अब A B plus B C plus C A की वैल्यू कितनी है टेन, तो वो लिख दी मैंने टेन, यानी five minus ten is minus five, five five twenty five, ये आ गया माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक है। थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, लेकिन इस, इस, इसको जब मैं देखती हूँ, इसको मैं एक्सपैंड करती हूँ तो मेरी वैल्यू आती है ये। ये आने के बाद इसका मतलब इसकी वैल्यू मुझे निकालनी पड़ेगी और A square B square C square मेरा निकलेगा इससे। ये वाली आइडेंटिटी जो होती है मेरी A plus B, A square B square C square plus two A B two B C two C A, इसमें से टू बाहर निकाल दिया और इससे मैंने A square B square C square की वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देख इफ एक्स की power fifteen minus one ninety nine is divided by x minus one, find the remainder. इसको इससे डिवाइड करके देखना है और रिमाइंडर निकालना है, तो इसको मैंने इक्वल टू जीरो पुट कर दिया। इक्वल टू जीरो पुट करने पर ये मेरी वैल्यू वन आ गई और वन इसमें पुट कर दिया, तो वन की power fifteen minus one ninety nine that is minus one ninety eight इसका रिमाइंडर है। ठीक है, तो ऐसे देखकर घबराइए मत कि ये क्या चीज़ है, पावर में गिवन है और इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। Now what is the value of p if x plus one by two is a factor of this? X plus one by two इसका फैक्टर हमको गिवन है। अब मुझे इस, इस इक्वेशन में जो p दे रखा है उसकी वैल्यू निकालनी है, ये जो p दे रखा है उसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखिए x plus one x, x plus one by two equals to zero, इस वन बाई टू को इधर शिफ्ट किया तो क्या x की, x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन बाई टू। इस माइनस वन बाई टू को मैं इस x की जगह पुट करती हूँ, तो p minus one by two का square minus four minus one by two p three. ठीक है, तो अब ये देखिए टू टू ज़ा फोर और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये पी बाय फोर, ये माइनस माइनस प्लस हो गया फोर पी बाय टू, और ये कितना हो गया, सॉरी ये होगा थ्री। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे मैंने एलसीएम लिया फोर, एलसीएम लिया तो क्या आया मेरा यहाँ पे पी, तो पी ऐसे आया, यहाँ पे टू होगा फोर टू ज़ा एट पी और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ गया ट्वेल्व। ठीक है, उसके बाद क्या आएगा nine p plus three is equals to zero, इसको फोर को उधर शिफ्ट किया तो जीरो हो गया, और ये नाइन पी इक्वल्स टू कितना होगा, ये ट्वेल्व, ये होगा ट्वेल्व, और इसको ट्वेल्व को इधर शिफ्ट किया तो ये हुआ माइनस ट्वेल्व, यानी पी की वैल्यू कितनी आई माइनस फोर बाय थ्री। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, find the factors of one minus two x square, one minus two x square के फैक्टर्स निकालने हैं, तो इसको मैंने लिखा वन का स्क्वायर माइनस, अब ये देखिए टू एक्स है का स्क्वायर, इसको मुझे होल स्क्वायर बनाना है, तो इस टू को मैं, किसी का स्क्वायर तो बनता नहीं है, लेकिन ये रूट टू का बनता है स्क्वायर, तो रूट टू एक्स लिख सकती हूँ इस टू को, क्योंकि रूट टू का आप स्क्वायर करोगे तो root two into root two कितना आएगा, टू आएगा, है ना। तो इसको मैंने क्या कन्वर्ट कर दिया, रूट टू एक्स का स्क्वायर, तो ये one square a square minus b square यानी a plus b a minus b की आइडेंटिटी लग गई इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें गिवन है इफ एफ टी हमको गिवन है एक Polynomial, तो find the value of two root two. इसमें मुझे टू रूट टू पुट करना है, घबराने की जरूरत नहीं, अगर रूट दे रखा है तो आप उसको आराम से धीरे धीरे सॉल्व करिए, एक एक स्टेप करके करिएगा। मैंने टू रूट टू को इस टी की जगह पुट किया, तो टू रूट टू का क्यूब प्लस रूट टू तो है ही मेरे को क्वेश्चन में, और इस टी की जगह लिख दिया टू रूट टू का square plus three root two है वो ऐसे कैसे लिखा, और टी की जगह क्या लिखा two root two minus one.
अब देखिए आराम से सॉल्व करिए। टू का क्यूब, टू का क्यूब कितना होगा, two into two into two यानी एट, ये एट लिख दिया मैंने। रूट टू का क्यूब, रूट टू का क्यूब यानी root two into root two into root two, ये तो आया टू रूट टू, ये लिख दिया टू रूट टू। ये डॉट का मतलब होता है मल्टीप्लाई होना, ठीक है, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो आप इसको भले ऐसे भी लिख सकते हो। तो eight two root two, okay, यहाँ पे रूट टू है वो ऐसे कैसे लिखा, इसको सॉल्व किया मैंने, पहले टू का स्क्वायर निकाला वो लिखा फोर, रूट टू का स्क्वायर कितना होता है टू, तो वो लिख दिया मैंने टू यहाँ पे, प्लस ये देखिए थ्री टू ज़ा सिक्स, इसको मैंने मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई हो रहा है तो थ्री टू ज़ा six, root two into root two, root two into root two कितना होता है टू माइनस वन, तो यहाँ देखिए कितना है एट टू ज़ा सिक्सटीन रूट टू, यहाँ कितना आया ये फोर टू ज़ा एट रूट टू और प्लस सिक्स टू ज़ा twelve, twelve minus one is eleven, तो ये कितना आया sixteen, sixteen plus eight is twenty four root two plus eleven, ठीक है। तो ये इसका आंसर था। रूट टू आने से घबराने की जरूरत नहीं है, इसको बहुत ईजी एक स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करिए, सिर्फ इसको सॉल्व करिए, फिर सिर्फ इसको सॉल्व करिए, फिर इसको रूट टू से मल्टीप्लाई करिए, फिर सिर्फ इसको सॉल्व करके और फिर लिखिए, ठीक है। तो ये इसका आंसर आया। नेक्स्ट देखिए, if x plus y equals to minus four है और एक्स वाई गिवन है two, find the value of x square plus y square. हमें, हमें आइडेंटिटी पता है, ए प्लस बी का whole square equals to a square plus b square plus two a b, उसको मैंने एक्स की टर्म्स में लिख दिया। अब एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर कितना दे रखा है, माइनस फोर रखा एक्स प्लस वाई की जगह, तो माइनस फोर का square. X square y square मैंने ऐसे कैसे लिख दिया, two x y, x y की वैल्यू कितनी गिवन है टू, टू टू ज़ा फोर, फोर आया यहाँ पे तो आया सिक्सटीन, सिक्सटीन और फोर इधर शिफ्ट हुआ तो माइनस सिक्स, तो एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर की वैल्यू आ गई मेरी ट्वेल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, if x square plus k x plus twelve is equals to this, find the value of k. ये हमको गिवन है, इसको मैंने सॉल्व किया, इसको मैंने मल्टीप्लाई करा, क्योंकि ये तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग होकर फैक्टर्स नहीं निकल सकते क्योंकि यहाँ के है। इसको मैंने सॉल्व कर दिया, इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स को मल्टीप्लाई किया x square minus two x, six minus six x और प्लस ट्वेल्व, ठीक है। ये आया eight x, x square minus eight x plus twelve, तो ये इसके बराबर है एक्स स्क्वायर के बराबर एक्स स्क्वायर, ट्वेल्व के बराबर ट्वेल्व, तो ये भी बराबर होगा एट एक्स के, यानी के की वैल्यू क्या आ गई माइनस एट, जो एक्स के साथ है कोएफिशिएंट उसकी वैल्यू आएगी और विद द साइन, तो के के साथ क्या है यहाँ पे माइनस एट के की जगह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if f x is equals to x minus nine, find f x minus f of minus x. घबराना नहीं, सिंपल क्वेश्चन है। एफ एक्स गिवन है मुझे एक्स माइनस, यानी एक्स की जगह एक्स माइनस नाइन गिवन है, ये चीज गिवन है। माइनस एक्स निकालना है मुझे, अगर मैं इसकी जगह माइनस एक्स पुट कर देती हूँ, देखिए एक्स की जगह माइनस एक्स पुट कर दिया तो ये भी माइनस हो जाएगा, ये हो गया माइनस एक्स माइनस नाइन।
फाइन, ये आ गया। तो एफ एक्स की जगह रखा मैंने एक्स माइनस नाइन, बीच में क्या है माइनस माइनस लगाया, इस एफ एक्स माइनस इसकी जगह मैंने रखा माइनस एक्स माइनस नाइन, ये रख दिया, ब्रैकेट लगा के रख दिया मैंने माइनस एक्स माइनस नाइन। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे, एक्स माइनस नाइन ऐसे कैसे, माइनस माइनस प्लस एक्स और minus minus plus nine, nine से नाइन कैंसिल हो गया तो मेरा आंसर आ गया टू एक्स। सिंपल क्वेश्चन था, बट उनको आराम से स्टेप बाय स्टेप करिएगा, कोई स्किप मत करना, स्टेप डायरेक्ट करने की कोशिश मत करना, क्योंकि इसमें माइनस प्लस की गलतियां होती है। तो बहुत धीरे धीरे एक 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 स्टेप, इधर वाला एक पहले करो, इधर वाला एक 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 टर्म को सॉल्व करो और फिर एंड में जब वो सिंप्लीफाई हो जाए तब उनको एक साथ लिख लीजिए, तो आपका ईजी हो जाएगा क्वेश्चन। अब देखिए, find the value of p minus two by three. हमें इसमें इस इक्वेशन, हम इसमें, Polynomial में हमको minus two by three put करना और उसकी वैल्यू निकालनी है। सिंपल क्वेश्चन है, टू लिखा, y की जगह लिखा मैंने माइनस टू बाय थ्री का क्यूब, माइनस y की जगह लिखा टू बाय थ्री का स्क्वायर, माइनस थर्टीन, y की जगह लिखा minus two by three minus six. Okay, अब देखिए सबसे पहले मैंने क्या बोला, एक एक टर्म को लेके चलिए। तो अगर मैं लेके चलती हूँ two minus two by three का क्यूब, सिर्फ इसको सॉल्व करती हूँ, तो टू लिखा, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, माइनस का एट आएगा क्योंकि माइनस का क्यूब है, और नीचे क्या आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। तो ऊपर तो आ गया मेरा, ये देखिए minus two sixteen, sixteen by twenty seven. ठीक है, तो एक स्टेप, एक टर्म मेरा सॉल्व हो गया। अब सेकेंड टर्म इसको सॉल्व करिए, टू टू ज़ा फोर, प्लस का फोर हो जाएगा और नीचे थ्री ज़ा नाइन, थर्टीन है, thirteen into two twenty six, minus minus plus, और नीचे थ्री है ही माइनस सिक्स, इसका मैंने एलसीएम ले लिया ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ तो सिक्सटीन रहेगा, यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा ट्वेल्व, यहाँ पे नाइन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करके लिख दिया, और ये आ गया मेरा forty four by twenty seven. ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है मुझे y by three minus x by two का होल क्यूब, मुझे इसको एक्सपैंड करना है। तो देखिए a माइनस बी का होल क्यूब लगाया मैंने, a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. A की जगह रखा y बाय थ्री, बी की जगह रखा x by two, y by three का whole cube minus x by two का whole cube minus three a, a की जगह रखा y बाय थ्री का square b plus three a y by three b square. Okay, अब इसको सॉल्व किया, ये तो आया y cube twenty seven minus x cube upon eight minus three x square x y square upon three three ज़ नाइन है ना, ये स्क्वायर होगा नीचे का, तो नाइन बाय टू, ये थ्री से थ्री कैंसिल आ गया, थ्री आ गया। यहाँ ऊपर लिखा थ्री वाई एक्स स्क्वायर, नीचे लिखा थ्री और टू टू ज़ा फोर, नीचे ध्यान रखिएगा इनकी जो स्क्वायरिंग है वो करना मत भूलिएगा। ठीक है, तो ये हो गया फोर, ये कैंसिल हो गया और नीचे आ गया मेरा इसका आंसर। तो ये थे कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस जो पॉलिनोमियल्स के एक चैप्टर के ऊपर बेस्ड थे। तो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम्स में आ सकते हैं, तो आप ट्राई करिएगा इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। और कोई भी NCERT के अलावा कोई भी एक्स्ट्रा बुक्स है उनमें आपको इस टाइप के पैटर्न्स मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please like and share my channel. Thank you.